जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, कैसे हैं आप सभी? मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग lcm यानी कि लॉस निकालना सीखेंगे, वो भी ट्रिक के द्वारा, ठीक है। वो भी ट्रिक के द्वारा आपको lcm निकालने के लिए बताया जाएगा बेहद ही आसान तरीके से, जो कि सबसे ट्रिक अलग है, सबसे अलग नियम है। और अगर आप यहाँ पर देखिए, आप पहले इससे पहले कैसे बनाते थे, इस तरीके से जो है कोई भी संख्या के lcm निकालते थे। जैसे छः, अठारह और चौबीस का lcm निकालना होता था तो इस तरीके से आप lcm निकालते थे। यहाँ पर देखिए बहुत ही लेंदी प्रोसेस होता है। तो आज के इस वीडियो में आपको बिल्कुल ये प्रोसेस नहीं करना है, इस प्रोसेस को मैं काट देता हूं और आपको बहुत ही समय का बचत होगा। बस आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को शुरू से लेकर के लास्ट तक देख करके जाइएगा, ताकि यह ट्रिक आपको अच्छे से समझ में आ जाए और आसानी से किसी भी संख्या का विद इन ए सेकेंड, दो से तीन सेकेंड में आप किसी भी संख्या के lcm निकाल सके, ठीक है। अगर यदि आप अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे लाल कलर का बटन दिया हुआ है, उसे दबा के जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी के बटन को दबा के रखिएगा, ताकि जब भी मैं इस तरह का नॉलेजफुल वीडियो लेकर के आऊँ तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो चलिए एक एक करके शुरू करते हैं और ट्रिक को समझते हैं आखिर ट्रिक क्या है। पहला नंबर का जो हम लोग का सवाल है वो बेसिक सा सवाल है, बिल्कुल छोटा सवाल को लिया गया है। पहला नंबर का सवाल देखिए, चार बट्टे बारह, चार सॉरी चार कोमा बारह है। चार और बारह का lcm निकाल करके हमको बताना है। देखिए दोस्तों, ये जो चार और पाँच नंबर का जो सवाल है इसको जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि इसमें सबसे ज़्यादा दिक्कत होता है, ठीक है। इसी में फंस जाते हैं। ट्रिक अगर आप समझ भी जाएंगे तो इसको अगर नहीं देखेंगे अच्छे से तो इसमें फंस सकते हैं, इसलिए इसको जरूर वॉच कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए चार और बारह का lcm निकाल करके दिखाना। देखिए आपको नियम याद रखना है, यहाँ पर चार है, छोटी संख्या है, और बारह है, ये क्या है, बड़ी संख्या, ठीक है। बड़ी संख्या को देखेंगे कि छोटी संख्या का पहाड़ा में आ रहा है या नहीं। कहने का मतलब ये हुआ कि चार का पहाड़ा में ये बारह आता है या नहीं। अगर यदि आता है तो इसका जो आंसर होगा, इसका आंसर यही हो जाएगा, आंसर हो जाएगा बारह, ठीक है। lcm क्या हो गया, lcm हम लोग का हो गया इस संख्या, ये दोनों संख्या का बारह हो गया, ठीक है। चलिए इसके बाद क्या है, यहाँ पर दूसरा नंबर, इसको भी समझिए। एक नंबर में क्लियर नहीं हो पाया, दूसरा नंबर के द्वारा समझिए। आठ है और सोलह है, ये दोनों का lcm निकाल करके दिखाना है, आठ और सोलह। तो यहाँ पर आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, आठ है सोलह है, इस जो छोटी संख्या यहाँ जो दिख रहा है इसके पहाड़े में सोलह आ रहा है या नहीं। अगर यदि आता है तो हम लोग का lcm वही बड़ी संख्या हो जाएगा, ठीक है। अगर आता है तो बड़ी संख्या, यहाँ पर देखिए आठ का पहाड़ा में सोलह आता है तो lcm हम लोग का कितना होगा, lcm हो जाएगा सोलह, यही आंसर हो गया और आपको कुछ नहीं करना है, ठीक है। चलिए अब तीसरा नंबर को समझिए। तीसरा नंबर थोड़ा अलग टाइप से इसको सोचना पड़ेगा। यहाँ पर तीन नौ और छत्तीस, तीन नौ और छत्तीस, ये भी ऊपर के जैसा ही है। यहाँ पर देखिए तीन का पहाड़ा में सबसे बड़ा संख्या देखेंगे, तीन का पहाड़ा में आता है या नहीं, तीन का पहाड़ा में आ जा रहा है छत्तीस, चूँकि तीन से कट जाएगा छत्तीस और नौ से भी कट जाएगा। तो यहाँ पर भी हम लोग का lcm क्या होगा, यहाँ पर भी lcm हम लोग का सबसे बड़ी संख्या जो दिख रहा है वही हम लोग का आंसर हो जाएगा छत्तीस, ठीक है, बहुत ही आसान है इसको बनाना। ठीक है, चलिए अब चौथा और पांचवा को अच्छे से समझ लीजिएगा। यहीं पर सबसे ज़्यादा विद्यार्थी दिक्कत करता है। यहाँ पर छः अठारह चौबीस क्या है, छः अठारह और चौबीस, छः अठारह चौबीस है। तो इसको देखिए, यह जो छः है, छः का पहाड़ा में चौबीस तो आराम से आ जाता है, लेकिन अठारह का पहाड़ा में चौबीस नहीं आता है। तब क्या करेंगे उस स्थिति में? यहाँ पर आप आंसर डायरेक्ट इस चौबीस को नहीं लिख सकते, क्योंकि यहाँ पर पहाड़ा में आता था तभी LCM निकालते थे, डायरेक्ट लिख देते थे। यहाँ पर पहाड़ा में इसके अठारह का पहाड़ा में नहीं आता है। अब क्या करेंगे, अब देखिए ये जो छः है, इसका ये खूबी है कि इस छः से सभी संख्या विभाजित होता है, तो छः को कॉमन ले लेंगे, छः को कॉमन ले लेंगे। यहाँ पर छः एकम छः एक बार में एक लिख देंगे, यहाँ पर छः तिया अठारह और छः चौके चौबीस है ना। चूँकि छः से अब गुणा करेंगे बाहर से सभी से, फिर उतना ही संख्या आ जाएगा, इसलिए इस तरह से छः को कॉमन ले लिए। अब क्या करना, अब इसको डायरेक्ट सभी में आपस में गुणा करेंगे तो हम लोग का LCM निकल जाएगा। सभी को आपस में गुणा कीजिए, LCM निकल जाएगा। छः तिया अठारह, अठारह चौका हो जाएगा कितना, बहत्तर। तो हम लोग का जो आंसर आया, LCM आया, वो कितना आया, बहत्तर आ गया। LCM आ गया कितना, बहत्तर। ये तीनों संख्या का LCM होगा बहत्तर। अब पांचवा नंबर को समझते हैं। पांचवा नंबर में भी चौथा नंबर के जैसा ही कंसेप्ट लगाना है। यहाँ पर बारह पंद्रह अठारह है, तो बारह पंद्रह और अठारह। अब देखिए यहाँ पर, यहाँ पर छोटा संख्या का पहाड़ा में कोई भी नहीं आता है, तब क्या करेंगे, तब ऐसा आपको सोचना है, कोई ऐसा संख्या सोचना है जो कि तीनों संख्या उससे विभाजित हो। तीन संख्या, तीन से तीनों विभाजित होता है, तो तीन कॉमन लेंगे, ठीक है, तीन कॉमन लेंगे। यहाँ पर तीन का पहाड़ा में कितनी बार होगा, तीन चौके बारह, तीन चौका बारह, चार बार में कटेगा तो यहाँ पर चार लिखेंगे। ये पाँच, तीन से कितने बार में कटेगा, पंद्रह, पाँच, पाँच बार में तो यहाँ पर पाँच लिखेंगे। उसके बाद यहाँ पर देखिए फिर से तीन छक्के होगा छः बार में, तीन छक्के अठारह। लेकिन, लेकिन अब देखिए यहाँ पर ये जो तीन लिखे इसको इसके साथ किसी संख्या के साथ गुणा के रूप में लिखेंगे, क्योंकि ये जो चार है और छः है ये दो से कट रहा है, तो फिर दो को कॉमन ले लेंगे, बाहर कर देंगे, दो से बाहर, दो को बाहर कर लेंगे। यहाँ पर बचेगा क्या, दो दूना चार, पाँच नहीं कट रहा है, इसको जैसा को वैसा भी रहने दीजिए। उसके बाद दो से इसको कटाएंगे तो कितना, दो तिहाई छः, तीन बार में। अब बिल्कुल ही छोटा आ गया, मतलब अंदर में आभास संख्या आपको दिखना चाहिए हमेशा। ये आभास संख्या के रूप में, मतलब छोटा के रूप में, कहने का मतलब ये हुआ किसी में कोई भी चीज़ कॉमन नहीं होना चाहिए, ठीक है, कॉमन नहीं होना चाहिए, उभयनिष्ठ नहीं होना चाहिए। अब डायरेक्ट अब सभी में गुणा कर देंगे तो हम लोग का LCM निकल जाएगा। सभी में गुणा करेंगे, तीन दूना छः, छः दूना बारह, बारह पंचे साठ, साठ को तीन से गुणा करेंगे तो कितना, कितना होगा, एक सौ अस्सी होगा। इस सवाल का LCM जो हम लोग का निकला वो कितना निकला, एक सौ अस्सी निकला। कितना का, बारह, पंद्रह और अठारह का। इस तरीके से ट्रिक के द्वारा किसी भी संख्या, किसी भी लंबा लंबा संख्या का lcm निकाला जा सकता है। मैं उम्मीद करता हूं कि आज के इस वीडियो से आपको अच्छा जानकारी मिला होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके जाइएगा। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।